नमस्कार, स्वागत है आपका मेरी चैनल में। आज मैं बस तीन अंडे से आपको इतनी सुपर सी रेसिपी बताने वाली हूँ कि आपको मज़ा आ जाएगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने तीन अंडा लिया है। इसे सबसे पहले हम एक बाउल में फोड़ लेंगे। इसे थोड़ा सावधानी से फोड़िएगा कि इसकी वाइट वाले जो पोर्शन है वो ना जाए। अब इसमें एक छोटी साइज़ का मैंने प्याज लिया है काट कर, उसे मिला देते हैं। मैंने इसे बारीक ही काटा है और ये मैंने चार हरी मिर्च को भी बारीक काटा है, उसे भी मिला लेंगे। अब इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। अंडा बनाते समय एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि जितना रिक्वायरमेंट हो उससे थोड़ा कम नमक ही हम डालें। अब इसे हम अच्छे से मिला लेंगे ताकि अंडे का वाइट वाला पोर्शन और येलो वाला पोर्शन अच्छे से मिक्स हो जाए। उसके बाद इस तीनों अंडों का हम सबसे पहले एक omlette बनाने वाले हैं। इसके लिए मैंने एक टीस्पून तेल डाला है और साथ ही मैं इसमें थोड़ा सा बटर डाल रही हूँ, एक टीस्पून के लगभग। ये जब मेल्ट हो जाएगा उसके बाद हमने जो अंडों को फेंटा है, ये तीनों अंडों का मिश्रण हम इस पैन में डाल देंगे। फ्लेम को हाई हम नहीं करेंगे, इसे दो मिनट एक साइड पकने देंगे। उसके बाद अब इसे हम फ्लिप कर देंगे। इसे थोड़ा जल्दी ही फ्लिप कीजिएगा वरना ये टूट जाएगा। ये देखिए एक साइड कितना बढ़िया से पक चुका है, वैसे ही दूसरे साइड को भी पका लेंगे। और अब एक चाकू या पिज़्ज़ा कटर की सहायता से हम इस omlette को स्ट्रिप्स में काट लेंगे। इसे दो इंच लंबे लंबे हम स्ट्रिप्स में काट लेंगे। ये छोटे वाले पीस को साइड कर दे रहे हैं। इसे तीन टुकड़ों में नहीं करेंगे वरना ये बहुत छोटे हो जाएँगे। और बाकी जो हमारा omlette है इसे हम तीन टुकड़ों में कट कर दे रहे हैं। तो ये देखिए, ये हमारे पास दो ढाई इंच लंबे लंबे स्ट्रिप्स कट के तैयार हो चुके हैं। अब इसे हम साइड रखेंगे और अब इसे हम चिली चिकन या चिली पनीर वाला टच देने वाले हैं। इसके लिए मैंने पैन में दो टेबलस्पून तेल गर्म किया है। इसे हाई हीट पे हम गर्म करेंगे और फिर इसमें एक छोटी साइज़ का प्याज को बारीक काट कर डालेंगे और साथ ही 10-12 लहसुन की कलियों को भी काट कर डालेंगे। इसे एक मिनट के लिए हम पकाएँगे। इसके बाद इसमें मैंने यहाँ पे एक शिमला मिर्च, बड़ी साइज़ की शिमला मिर्च को ऐसे मोटा मोटा काट लिया है, उसे डालेंगे। आप चाहें तो शिमला मिर्च को लंबा लंबा और पतला पतला भी काट सकते हैं। इसे हम एक मिनट के लिए कुक करेंगे हाई हीट पे। उसके बाद मैंने एक बड़ी साइज़ की प्याज को भी लिया है और इनकी कलियों को खिला लिया है, उसे भी डालेंगे। दोनों को मिक्स करके अच्छे से पकाएँगे। ये मैंने चार हरी मिर्च को काट लिया है, बीच से उसे डालेंगे। ये गया एक टेबलस्पून टमाटो सॉस, एक टेबलस्पून वाइट विनेगर, एक टीस्पून ग्रीन चिली सॉस और साथ ही इसमें कलर के लिए हम डालेंगे आधा टीस्पून से लेके एक टीस्पून सोया सॉस। इसे हम अच्छे से टॉस कर लेंगे। इसमें अब हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और एक टीस्पून के जितना क्रश किया हुआ काली मिर्च। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर दे रहे हैं। आप इस रेसिपी को एज अ स्नैक सर्व कर सकते हैं या फिर पार्टी में एज अ स्टार्टर सर्व कर सकते हैं और यकीन मानिए ये सबको बहुत पसंद आने वाला है। अब इसमें डालेंगे omlette स्ट्रिप्स। ये omlette की स्ट्रिप्स डालने के बाद कोशिश कीजिएगा कि आप इसे बहुत ज़्यादा ना चलाएँ, क्योंकि ये बहुत डेलिकेट से होते हैं तो टूट जाएँगे। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हैं और गर्मा गर्म सर्व करते हैं। मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। जल्दी मिलते हैं अगली वीडियो में।